हला अब्रीवन वेलकम टू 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 इस वीडियो में सॉल करेंगे एक प्रॉब्लम जो कि है चैप्टर सर्फेस एरियाज एंड वॉल्यूम से तो आए देखते हैं प्रॉब्लम क्या है तो यहाँ पर हमें गीवन है एक वोडन ब्लॉप जो कि सिलेंटरिकल शेप में था उसके दोनों एंड में से हमने हैमिस्पेरिकल शेप को रिमूव कर दिया नाव जो हमारे पास एक नया आर्टिकल बना है हमें इसका टोटल सर्फेस एरिया निकालना है एंड यहाँ पर हमें गीवन है कि सिलेंडर का जो हाइट है वो है 10 सेंटिमेटर एंड इसके बेस का जो रेडियस है वो है 3.5 सेंटिमेटर ओके तो आई सॉल्व करते हैं देखें हमें जो सर्फेस एरिया निकालना है इस नया आर्टिकल का उसमें हमें क्या क्या चाहिए एक तो कर्ड सर्फेस एरिया ओफ सिलेंडर क्योंकि सिलेंडर का जो कर्ड सर्फेस एरिया होगा एक तो वो कैलकुलेट होगा and second curved surface area of two hemisphere, क्योंकि both end से hemisphere remove हो आ है तो जो वो portion होगा, both end से वो भी calculate होगा अब इस नए article के surface area हमें तो ये दो चीज़े हमें calculate करना है तो इसलिए हम इस part को देते हैं equation number one and ये दोनों चीज़े हम calculate करेंगे then इस equation में put करेंगे और अपना answer calculate करेंगे तो first part था curved surface area of cylinder, जिसका formula होता है 2 into pi into r into h और short form में कहते हैं 2 pi r h, right ये सारी values हमको पता है हम put करेंगे and 2 into 22 by 7 into r का value 3.5 into height 10 तो आप यहां से देखे 2 and 3.5 multiply होके हो जाता है 7 तो इन दोनों से हम 7 को cancel out कर सकते है तो यहां बचेगा 22 into 10 जो होता है 220 centimeter square ये आया हमारे पास curved surface area of this cylinder इसको दे देते हम equation number 2 now calculate करेंगे hemisphere का curved surface area तो पहले एक hemisphere का कर लेते है and दोनों का shape जो है same है तो उसको into 2 कर देंगे तो curved surface area of 1 hemisphere क्या होगा 2 into pi into r square यानि कि 2 pi या r square तो value सारी हमको बता है 2 into 22 by 7 into 3.5 into 3.5 same 2 into 3.5 होता 7 तो cancel कर देंगे 7 से now बचा 22 into 3.5 जिसका value होगा 77 cm2 अब देखें एक hemisphere का है 77 तो 2 hemisphere का कितना होगा 2 into 77 यानि की 154 cm2 इसको दे दीजा आप equation number 3 now हमारे पास दोनों चीज़े हैं जो हमें equation 1 को complete करने में चाहिए दी आप ये दोनों values उसमें रखिए put value of second and third in equation 1 तो surface area of this article हो जाएगा curved surface area of cylinder 220 plus curved surface area of 2 hemisphere 154 यानि की 374 cm2 के एक पल यही हमको इस problem में calculate भी करना था ओके गाईस थैंक यू tutorialspoint.com simply easy learning s टू at ач बिंअ a दो अ अ यू अ यू अ झाल झाल